आज ये बेंगलोर लेग का चौथा दिन एंड आज के दिन भी दो मैचेस खेले जाएंगे। दिन का पहला मुकाबला होने वाला है defending champion Jaipur Pink Panthers बनाम टेबल टॉपर गुजरात जायंट्स के बीच में। तो ये बहुत ही बड़ा मुकाबला होगा जहां पे जयपुर पिंक पैंथर्स को अभी तक एक भी जीत नहीं मिला है। वहीं पे दूसरी तरफ गुजरात जायंट्स की टीम को क्या दूसरी हार मिलेगा, आइए इस मैच का डिटेल में प्रीव्यू करते हैं। सबसे पहले मैच की इंफॉर्मेशन पे नजर डाल लेते तो मैच नंबर 18 है जो यहाँ पे Jaipur Pink Panthers versus Gujarat Giants के बीच में खेला जाएगा रात के 8 बजे श्री कंतीरवा इंडोर स्टेडियम बेंगलुरु में। दोनों टीम्स के हेड टू हेड रिकॉर्ड्स पर नजर डाल लिया जाए तो दोनों टीम्स बारह बार भिड़ चुकी है, जहां पे जयपुर पिंक पैंथर्स की टीम चार बार जीती है, गुजरात जायंट्स की टीम छह बार जीती है एंड दो बार जो मैच है वो यहाँ पे टाई हुआ है। लास्ट बार जब दोनों टीम्स भिड़ी थी तो जो मुकाबला है वो यहाँ पे टाई किया था, जहां पे 51-51 का स्कोर था पीकेएल सीजन 9 में and overall head to head में गुजरात जायंट्स का पलड़ा भारी है। दोनों टीम्स के हेड टू हेड रिकॉर्ड पर नजर डाल लेते हैं। जयपुर पिंक पैंथर्स से शुरुआत किया जाए तो ये यहाँ पे जयपुर पिंक पैंथर्स की Starting 7 रहने वाली है, जहां पे हमें अर्जुन देसवाल, वी अजीत कुमार, भवानी राजपूत, सुनील कुमार, रेजा मीर बघेरी, सहुल कुमार एंड अंकुश राठी देखने को मिल जाएंगे। जहां पे रेडर्स काफी अच्छा परफॉर्मेंस दिखा रहे हैं, डिफेंडर्स भी काफी अच्छा परफॉर्मेंस दिखा रहे हैं। वहीं पे गुजरात जायंट्स की तरफ बढ़े तो गुजरात जायंट्स की Starting 7 आप देख सकते हो, जहां पे हमें राकेश सुंगरोया, प्रतीक दहिया, रोहित गुलिया, सौरभ गुलिया, अरकम शेख, सोमवीर गुलिया एंड फजल अतराचली देखने को मिल जाएंगे। जहां पे पटना वाले मैच के अगेंस्ट राकेश एंड रोहित अच्छा खेले थे, वहीं पर डिफेंस में सौरभ एंड सोमवीर ने काफी अच्छा परफॉर्मेंस दिखाया था। दोनों टीम्स के Starting 7 को कंपेयर करें इससे पहले मैं आपको बता देना चाहता हूँ पीकेएल के हर एक अपडेट आपके मोबाइल पे सबसे पहले हमारे Telegram चैनल पे देखने को मिल जाएगा। अभी pro kabaddi season 10 चल रहा है एंड डेली मैच के कवरेज हो गए, pro kabaddi के कुछ एक्सक्लूसिव अपडेट्स हो गए, सब कुछ यहाँ पे मैं Telegram पे शेयर कर रहा हूँ एंड कुछ इंटरेस्टिंग चीजें आपको अपकमिंग डेज में देखने को मिल जाएगा, तो उसके लिए स्टे ट्यून रहिए। कहाँ पे हमारे Telegram चैनल पे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे देने वाला हूँ, नहीं तो Telegram पे जाके आप at the rate sports univ seven search करके ज्वाइन कर सकते हो। अब जयपुर पिंक पैंथर्स से शुरुआत करते हैं तो आप देख सकते हो रेडर्स में देखने को मिल जाएंगे अर्जुन देसवाल, वी अजीत कुमार एंड भवानी राजपूत। वहीं पे गुजरात जायंट्स के टीम में रेडर्स में देखने को मिल जाएंगे राकेश सुंगरोया, प्रतीक दैया एंड रोहित गुलिया। देखा जाए तो यहाँ पे जयपुर के टीम से अर्जुन एंड भवानी राजपूत काफी अच्छा परफॉर्मेंस दिखाए थे बंगाल वॉरियर्स के अगेंस्ट, जहां पे भवानी राजपूत ने सुपर टेन स्कोर किया था एंड अर्जुन देसवाल ने डिसेंट सा परफॉर्मेंस दिखाया था। वी अजीत कुमार अभी भी अच्छा परफॉर्मेंस नहीं दिखाया है। गुजरात जायंट्स के खेमे में भी सेम वही सिचुएशन चल रहा है, जहां पे राकेश अच्छा खेले लेकिन रोहित एंड प्रतीक वैसा परफॉर्मेंस नहीं दिखा पा रहे जैसा पिछले सीजन में उन्होंने दिखाया था। तो उम्मीद यही करते हैं कि जयपुर के टीम से वी अजीत कुमार एंड गुजरात की टीम से प्रतीक दहिया अच्छा परफॉर्मेंस दिखाए। दोनों टीम का रेडिंग लाइनअप बराबर है। कवर डिफेंडर्स की बात की जाए तो मुझे लगता है कि जयपुर पिंक पैंथर्स का जो कवर डुओ है वो स्लाइटली ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है as compare to Gujarat Giants, जहाँ पे सुनील कुमार अच्छे फॉर्म में है एंड रेजा मीर बगेरी भी अच्छे फॉर्म में है। एंड गुजरात जायंट्स में सौरभ गुलिया ने तो हाईफाई भी जड़ी दिया था, चार टैकल पॉइंट स्कोर किया था, लेकिन दिक्कत यह है कि अरकम शेख अभी तक वैसा परफॉर्मेंस नहीं दिखा पाए। एंड कॉर्नर डिफेंस की बात की जाए तो दोनों ही टीम्स का कॉर्नर डिफेंस बराबरी का है, जहां पे जयपुर के पास सहुल अंकुश जैसे डिफेंडर है, गुजरात के पास भी सोमवीर एंड फजल जैसे एक्सपीरियंस डिफेंडर है। तो बहुत ही इंटरेस्टिंग मुकाबला होने वाला है। कौन सी टीम अच्छा परफॉर्मेंस दिखाएगी वो तो हमें आज के दिन ही पता चलेगा मैच के दौरान। अब उन प्लेयर्स के बारे में बात कर लेते हैं जिन पे सबकी नजरें रहने वाली है। जयपुर पिंक पैंथर्स से शुरुआत किया जाए तो मुझे लगता है कि सुनील कुमार पे सबकी नजरें रहेगी। कप्तान है जयपुर पिंक पैंथर्स के एंड मुझे लगता है कि अभी भी वो कप्तानी नॉक आना अभी बाकी है। सुनील कुमार ने बंगाल वॉरियर्स के खिलाफ दो टैकल पॉइंट स्कोर किया था एंड मुझे लगता है कि इस मुकाबले में बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस दिखाई गए। एंड गुजरात जायंट्स के खेमे की बात की जाए तो मुझे लगता है कि गुजरात की टीम से सोमवीर गुलिया पे सबकी नजरें रहेगी। पटना पायरेट्स के खिलाफ इन्होंने हाईफाई जड़ा था एंड वैसा परफॉर्मेंस दोबारा कंटिन्यू कर सकते हैं। अब यहाँ पे मेरी प्रिडिक्शन के बारे में बात कर लेते हैं, मेरी क्या प्रिडिक्शन रहने वाली इस मुकाबले को लेके। मेरा पहला प्रिडिक्शन यह है कि दो रेडर्स जयपुर पिंक पैंथर्स की टीम से सुपर टेन स्कोर करने वाले। एक तो मुझे लगता है कि अर्जुन देसवाल हो गए एंड इनके साथ कौन होगा दूसरा रेडर, वी अजीत कुमार, भवानी राजपूत या फिर कोई और रेडर, वो तो मैं आज के दिन पता चलेगा। ये मेरा पहला प्रिडिक्शन है। दूसरा प्रिडिक्शन ये है कि एक डिफेंडर भी हाई फाई स्कोर करने वाला है। अब वो गुजरात से भी हो सकता है, जयपुर से भी हो सकता है, माइट भी मुझे लगता है कि सुनील कुमार अच्छा परफॉर्मेंस दिखाएंगे एंड हाई फाई स्कोर कर सकते हैं। एंड मेरा तीसरा प्रिडिक्शन ये है कि जयपुर पिंक पैंथर्स की टीम ये मुकाबला जीतेगी। तो इससे क्लियर हो चुका है कि गुजरात जायंट्स की टीम इस मुकाबले में विनर डिक्लेयर हो चुकी है। अब आपको क्या लगता है कि कौन सी टीम मुकाबला जीतेगी, जयपुर पिंक पैंथर्स या फिर गुजरात जायंट्स? अगर आपको लगता है कि जयपुर की टीम जीतेगी तो आप पिंक हार्ट कमेंट कर सकते हो एंड अगर आपको लगता है कि गुजरात जायंट्स की टीम जीतेगी तो आप ऑरेंज हार्ट कमेंट कर सकते हो। एंड अभी फिलहाल के लिए pro kabaddi का नया पॉइंट्स टेबल आपने नहीं देखा तो लेफ्ट साइड पे क्लिक करके फटाफट देख सकते हो। एंड अगला मैच जो यहाँ पे बेंगलुरु बुल्स वर्सेस यूपी योद्धास के बीच में खेला जाएगा, उस मैच का प्रीव्यू नहीं देखा है तो आप वो वाला वीडियो भी चेकआउट कर सकते हो राइट साइड पे। तब तक मैं मिलता हूं ऐसे एक और इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। Thanks for watching.